नमस्कार दोस्तों, हाल ही में सरकार के कैबिनेट ने एक प्रपोजल पास किया कि महिलाओं की शादी करने की उम्र 18 साल से बढ़ाकर 21 साल तक कर दी जाए। कहते हैं औरतों की इंपावरमेंट होगी इससे, लेकिन फिर भी कुछ लोग इसे क्यों क्रिटिसाइज करने लग रहे हैं, क्या इसके फायदे हो सकते हैं और यहां पर क्या है असली इशू Child Marriage का, आइए आज के वीडियो में समझते हैं।
The Union Cabinet has passed a proposal to raise the legal age of marriage.
From 18 years to 21.
दो तीन बार गार्जियन लोग क्या किया, बाहर ले जाके लड़की को शादी कर दिया, वो तो हम नहीं रोक पाते हैं।
Is this a step in the right direction? Does it address the underlying causes of early marriages?
जून 2020 की बात है कि ministry of women and child development ने एक टास्क फोर्स बनाई जिसे हेड किया जा रहा था जया जेटली के द्वारा। इंडियन एक्सप्रेस से बात करते हुए जया जेटली ने बताया कि शादी की उम्र बढ़ाने के पीछे हमारा एजेंडा यहां पर पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं है, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन तो ऑलरेडी कंट्रोल में आ चुकी है। इंडिया लेटेस्ट डेटा है उसके अकॉर्डिंग इंडिया का टोटल फर्टिलिटी रेट ऑलरेडी 2.0 के नीचे पहुंच गया, तो उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। यहां पर हमारा असली एजेंडा है जो मदरहुड से रिलेटेड इश्यूज आते हैं औरतों में, उन्हें टैकल करना, जैसे कि मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट और चाइल्ड बर्थ के दौरान महिलाओं की डेथ हो जाती है उसे कम करना। ये करने के लिए इन्होंने 16 अलग-अलग यूनिवर्सिटी से फीडबैक लिया, 15 एनजीओ से जाकर बात करी और फिर ये फैसला लिया गया कि शादी की उम्र हमें यहां पर बढ़ा देनी चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली जो अंडरलाइंग इशू है यहां पर वो है Child Marriage का। जब महिलाओं की शादी इतनी कम उम्र पे होती है तभी चाइल्ड बर्थ के दौरान जो डेथ के चांसेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं। तो अब सवाल यहां पर यह उठता है कि क्यों कुछ लोग इस डिसीजन को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। मेनली दो पॉइंट्स ऑफ ऑब्जेक्शन है। पहली ऑब्जेक्शन राज्यसभा एमपी प्रियंका चतुर्वेदी ने उठाई। इन्होंने ट्विटर पर यह अखबार की क्लिप शेयर करी और कहा कि ये देखो किस तरह के नाम कुछ लोग कुछ जगहों पर इंडिया में रखते हैं अपनी बेटियों के। धापू यानी फेडअप, राम घड़ी मतलब ओ राम बहुत हुआ, अंतिमा होपफुली ये आखिरी होगी, फालतू। ऑब्वियसली ये चीज रिफ्लेक्ट करती है कि देश के कुछ एरियाज में सोसाइटी में किस तरीके से महिलाओं को, लड़कियों को देखा जाता है। प्रियंका चतुर्वेदी कहती हैं कि यहां पर एक सोसाइटियल चेंज लाने की जरूरत है, लेजिस्लेटिव इंटरफेरेंस से कुछ नहीं होगा। इन्होंने कहा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का 79% बजट सिर्फ एड्स पर खर्च किया गया है और ग्राउंड पर सरकार कुछ कर नहीं रही है। अब मेरी राय में मैं इस ऑब्जेक्शन को एक लॉजिकल फैलेसी कहूंगा, फॉल्स बाइनरी लॉजिकल फैलेसी। यहां पर दो अनरिलेटेड चीजों को कंपेयर किया जा रहा है। हम माना कि सरकार ने गलत किया है इतना ज्यादा पैसा एड्स पर खर्च करके, लेकिन इस चीज का इस डिसीजन से क्या लेना देना है। और ऐसा तो है नहीं कि अगर ये शादी की उम्र ना बढ़ाई जाती तो सोसाइटी में एक बदलाव आ जाता। इनफैक्ट जिस टास्क फोर्स की रिकमेंडेशंस पर यह बिल लाया गया है उन्होंने सोसाइटियल चेंज लाने के लिए कुछ और भी रिकमेंडेशंस दी है, जैसे कि स्कूल्स और कॉलेजेस में महिलाओं के लिए एक्सेसिबिलिटी बढ़ाई जाए, महिलाओं के लिए ट्रांसपोर्टेशन आसान बनाया जाए स्कूल्स और कॉलेजेस में जाना, और साथ ही साथ स्किल्स और बिजनेस ट्रेनिंग पर भी फोकस किया जाए। कमेटी ने तो यह तक भी कहा है कि जब तक ये बाकी चीजें नहीं करी जाएंगी ये लॉ इतना इफेक्टिव नहीं होगा।
अब बात करते हैं दूसरी ऑब्जेक्शन की। ये दूसरे ऑब्जेक्शन का पॉइंट है फ्रीडम ऑफ चॉइस। सीपीएम के पॉलिटिशियन सीताराम येचुरी ने कहा है कि एक औरत जब 18 साल की हो जाती है, उसे वोट करने का अधिकार है, उसे एडल्ट की तरह ट्रीट किया जाता है, लेकिन जब शादी की बात आ जाती है तो उसे जुवेनाइल की तरह ट्रीट किया जाएगा। ये कैसे हो सकता है? सिमिलरली एआईएमआईएम के चीफ owaisi ने कहा कि मोदी सरकार एक मोहल्ले के अंकल की तरह बिहेव करती है। एक 18 साल की औरत अगर अपने एमपी एमएलए चुन सकती है, देश का प्रधानमंत्री चुन सकती है, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकती है, कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकती है, लेकिन अपनी मर्जी से शादी नहीं कर सकती। इन लोगों की राय में जिन्होंने इस पॉइंट ऑफ ऑब्जेक्शन को रेज किया है, शादी करने की उम्र दोनों आदमी और औरतों के लिए 18 साल कर देनी चाहिए। यही चीज एक 2018 की लॉ कमीशन रिपोर्ट ने भी सजेस्ट करी थी कि आदमी और औरतों को दोनों को 18 साल पे शादी करने देनी चाहिए। इनफैक्ट अगर हम दुनिया भर का ट्रेंड देखें तो सिमिलर चीज हमें बाकी देशों में देखने को मिलती है। यूनाइटेड नेशंस के अकॉर्डिंग 18 साल की उम्र लड़कों के लिए 180 देशों में है और 158 कंट्रीज में औरतों को 18 साल की उम्र पे शादी करना अलाउड है। तो यहां पर एक बड़ा सवाल उठता है, क्यों नहीं आदमियों के लिए यह marriage Age कम करके 18 साल कर दी गई ताकि दोनों के लिए 18-18 साल हो जाती, बल्कि यहां पर डिसीजन उल्टा लिया गया, औरतों के लिए ये एज बढ़ाकर 21 साल कर दी गई, अब दोनों के लिए 21-21 साल हो गई है। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें पहले थोड़ा Child Marriage की प्रॉब्लम को समझना पड़ेगा देश में। 2019 के एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग देश भर में 15 लाख से ज्यादा ऐसी लड़कियां हैं जिनकी शादी 18 साल से कम उम्र पर हुई थी। अगर हम ग्लोबल नंबर देखें चाइल्ड ब्राइड्स का, तो टोटल में 1/3 चाइल्ड ब्राइड्स इंडिया से ही आती हैं। और सबसे हैरानी वाली बात, एनएफएचएस के 2019-21 के डेटा के अकॉर्डिंग इंडिया में 23% मैरिजेस जो होती हैं वो चाइल्ड मैरिजेस होती हैं। इमेजिन कर सकते हो, यानी ऑलमोस्ट 1/5 ऑफ जितनी भी शादियां इंडिया में हो रही हैं वो चाइल्ड मैरिजेस हो रही हैं। अब क्या इसका मतलब ये हुआ कि इतने सारे लोग कानून को तोड़ने लग रहे हैं? अब ये समझने के लिए थोड़ा इतिहास में जाना पड़ेगा। आज से करीब 100 साल पहले 1917 में कुछ औरतों ने मिलकर वुमेन्स इंडियन एसोसिएशन की स्थापना करी। एक ऐसी एसोसिएशन जो औरतों से रिलेटेड सोशल इश्यूज को रेज कर सके। तब अंग्रेजों का टाइम था, तो जो भी सोशल इश्यूज उन्हें लग रहा था कि रेज करने हैं उन्हें ब्रिटिश इंडिया सरकार के सामने रखने थे। इनमें से कुछ औरतों के नाम थे Annie Besant, Margaret Cousins, Kamala Devi Chattopadhyay, Muthulakshmi Reddy. लेकिन अनफॉर्चुनेटली ब्रिटिश को कोई ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था इन सोशल रिफॉर्म्स को लाने में, तो ये औरतें इंडियन फ्रीडम फाइटर्स के पास गई, जैसे कि मोतीलाल नेहरू और महात्मा गांधी। उन्हें जाकर अपनी बात सुनाई और उनसे रिक्वेस्ट करी कि औरतों के इन इश्यूज को रेज करें वो। 1929 में गांधी जी की बात सुनकर हरबिलास शारदा ने एक बिल इंट्रोड्यूस किया चाइल्ड मैरिजेस पर रिस्ट्रेन लगाने के लिए। इन वुमेन्स एसोसिएशन ने सड़कों पर रैलियां निकाली उसके सपोर्ट में और प्लेकार्ड्स लगाए कि अगर आप शारदा बिल को अपोज करोगे तो पूरी दुनिया आप पर हंसेगी। और इसी प्रेशर में आकर फाइनली ब्रिटिश इंडिया Parliament ने कानून पास किया चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट 1929 में। इस एक्ट के अकॉर्डिंग लड़कियों के लिए मिनिमम marriage Age रखी गई 14 साल की और लड़कों के लिए रखी गई 18 साल की। लेकिन ब्रिटिश को कोई फायदा नहीं मिल रहा था इस कानून को एक्चुअली में इंप्लीमेंट करके, तो उन्होंने कोई ज्यादा कोशिश नहीं करी इस एक्ट को पॉपुलराइज करने की और ग्राउंड लेवल पर इंप्लीमेंट करने की, इसलिए ज्यादा जमीन पर कोई चेंज नहीं आया। इसके बाद अगला बड़ा कदम आजादी के बाद ही उठाया गया 1949 में, जब लड़कियों के लिए मिनिमम marriage Age 14 से 15 साल कर दी गई। फिर 1978 में ही था कि इसे 15 साल से और बढ़ाकर 18 साल तक कर दिया गया हो और सेम ईयर में लड़कों के लिए एज बढ़ाकर 18 से 21 साल कर दी गई। इस एक्ट के अंदर ऑफेंसेस को कॉग्निजेबल बना दिया गया। इससे पहले क्या होता था, अगर आप कंप्लेन करोगे कि यहां पर Child Marriage होने लग रही है तब आपकी कंप्लेन सुनी जाएगी और कुछ एक्शन लिया जाएगा। लेकिन अब क्या कर दिया कि अब अथॉरिटीज खुद से भी एक्शन ले सकते हैं, चाहे किसी ने कोई कंप्लेन भी ना करी हो। एक बहुत बड़ा डिफरेंस था और बहुत जरूरी डिफरेंस था, क्योंकि आमतौर पे किसी की Child Marriage होती थी तो कौन कंप्लेन करता था। अब अथॉरिटीज जो है, सरकार है, पुलिस वाले हैं, वो खुद से एक्शन ले सकते थे। लेकिन इसके बावजूद भी अथॉरिटीज को भी क्या पड़ी थी, उन्हें भी ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था इस चीज को रोकने में, और चाइल्ड मैरिजेस होती थी तो उन्हें लगता था चलो जो हो गया सो हो गया, जाने दो इससे। ग्राउंड रियलिटी ज्यादा नहीं बदली। फिर साल 2006 में सबसे बड़ा बदलाव आया, the prohibition of child marriage act 2006। ये पहली बार था कि चाइल्ड ब्राइड्स को ऑप्शन दिया गया हो कि वो अपनी मैरिजेस को वॉइड डिक्लेयर कर सकें, यानी कैंसिल कर सकें अपनी Child Marriage को। इससे पहले क्या होता था, उन्हें डिवोर्स लेना पड़ता था अगर एक बारी Child Marriage हो गई थी तो। लेकिन अब क्या क्या कर दिया गया कि आपको डिवोर्स लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी बचपन में Child Marriage हुई थी तो आप सीधा जाकर कंप्लेन कर सकते थे और आपकी marriage बस कैंसिल हो जाएगी बिना कोई डिवोर्स लिए। इस एक्ट के सेक्शन 3 में यह लिखा गया था every child marriage is voidable. लेकिन यहां पर एक छोटी सी कंडीशन थी, इस रूल के लिए एक टाइम लिमिट थी, 2 साल की टाइम लिमिट थी marriage Age के बाद। यानी अगर आपकी Child Marriage हुई थी और आपको ये वॉइडेबल करनी है अपनी Child Marriage, तो ये आप सिर्फ अपनी marriage Age के 2 साल के बाद ही कर सकते थे। तो लड़कों के लिए 21 प्लस 2 23 इयर्स तक ये किया जा सकता था और लड़कियों के लिए 18 प्लस 2 20 इयर्स ऑफ एज तक के लिए ही किया जा सकता था। अगर आपकी वो एज लिमिट क्रॉस हो जाती है उसके बाद आप अपनी Child Marriage को कैंसिल नहीं कर सकते। और ये इस कानून में एक बहुत बड़ा लूप होल था। चाइल्ड मैरिजेस ऑटोमेटिकली वॉइड नहीं थी, वो वॉइडेबल थी, उन्हें वॉइड बनाया जा सकता था। लेकिन कितने लोग उन्हें वॉइड बनाते थे, स्पेशली जब बच्चों के लिए यहां पर एक एज लिमिट सेट करी गई है। 20 साल क्या एज लिमिट होती है लड़कियों के लिए? 20 साल की लड़की आमतौर पर अक्सर घर में ही रहती है, अपने पेरेंट्स के साथ ही रहती है।
जब पेरेंट्स ही नहीं मानेंगे तो कहां से वो इंडिपेंडेंटली जाकर अपनी Child Marriage को वॉइड बना पाएगी। कुछ केसेस जरूर थे जहां पर Child Marriages ऑटोमेटिकली वॉइड हो जाती। इस कानून के सेक्शन 12 में मेंशन किया गया था, जैसे कि Child Marriage करते वक्त अगर बच्चे के पेरेंट या गार्डियन मौजूद नहीं है तब वो ऑटोमेटिकली वॉइड हो जाती है, लेकिन बाकी सब केसेस में वॉइडेबल थी, उन्हें वॉइड करना पड़ता खुद से। और बहुत से लोग, ज्यादातर लोग नहीं कोशिश करते करने की। चीजें इतनी अजीब थी कि 2017 तक तो एक लड़की के लिए the age of consent for physical relations 18 साल थी, लेकिन सेम एज एक चाइल्ड ब्राइड के लिए सिर्फ 15 साल थी। तो एक Child Marriage में कह सकते हो मैरिटल रेप लीगल था। इंडिपेंडेंट थॉट करके एक एनजीओ था जिसने कोर्ट में पिटिशन भी डाली थी इसके रिगार्डिंग, इसी चीज को कंप्लेन करते हुए। और थैंकफुली हमारे सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज को लेकर एक्शन लिया। कुछ जस्टिस मदन लोकुर और जस्टिस दीपक गुप्ता के एक बेंच ने मैरिटल रेप को क्रिमिनलाइज किया for girls below the age of 18। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहां पर यह उठता है कि एक सिंपल सा कानून क्यों नहीं बना दिया जाता? 18 साल से कम की उम्र में अगर किसी भी बच्चे की शादी कराई जा रही है तो वो लीगल नहीं होनी चाहिए किसी भी हालत में। बच्चे कोई भेड़ बकरी थोड़ी ना है कि किसी और को हैंडओवर कर दिए जाएं 18 साल से भी कम की उम्र पर। इतना ही नहीं, मेरी राय में इस चीज को क्रिमिनलाइज भी करना चाहिए कि जब Child Marriage होने लग रही है तो जो पेरेंट्स दोनों साइड पर हैं, जो कराने लग रहे हैं Child Marriage को, उन्हें किसी ना किसी तरीके से पनिश करना चाहिए। अब कहने के लिए तो 2006 का जो Child Marriage Act है उसके सेक्शन 9, 10, 11 में पनिशमेंट देने के प्रोविजंस बनाए गए हैं। 2 साल तक की जेल हो सकती है और 1 लाख रुपए तक का फाइन हो सकता है। लेकिन जब कानून के अंदर खुद ही लिखा गया है कि Child Marriages आर वॉइडेबल और ऑटोमेटिकली वॉइड नहीं होती, तो कहां से ये कानून काम करेगा? इसी की वजह से हम देखते हैं कि आज के दिन भी जितनी भी शादियां होती हैं उनमें से 23% मैरिजेस Child Marriages होती हैं। लाखों बच्चियों की शादी कराई जाती है इतनी कम उम्र पर, लेकिन जो केसेस रजिस्टर किए जाते हैं इनको लेकर वो गिनती के होते हैं। 2014 से लेकर 2016 के बीच में कुछ 1780 के अराउंड ही केसेस रजिस्टर किए गए थे और कन्विक्शन इनमें से कितने केसेस में हुआ? सिर्फ 274 केसेस में। और कमाल की बात यह है कि जो केसेस रजिस्टर करवाए भी जा रहे हैं जिनमें कन्विक्शन होने भी लग रहा है, इनमें से ज्यादातर केसेस वो केसेस हैं जहां पर भागकर शादी करी हो लड़का लड़की ने, इलोपमेंट वाले केसेस हैं। ये पता लगाया था एक स्टडी ने जो करी गई थी 83 हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के वर्डिक्ट्स पर बाय पीएलडी, एक दिल्ली बेस्ड ग्रुप है, उन्होंने ये स्टडी करी थी जिसमें पाया गया कि 65% ये जो केसेस थे ये इलोपमेंट वाले केसेस थे, भागने वाले केसेस थे। तो यहां पर एक चीज बड़ी साफ है दोस्तों, अथॉरिटीज के द्वारा इस Child Marriage की प्रॉब्लम से डील करने के लिए ऑलमोस्ट कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। हमें सही मायनों में टोटल ब्लैंकेट बैन लगाना पड़ेगा हर उस शादी पर जो 18 साल से कम की उम्र पर कराई जाती है। और ये प्रॉब्लम जो है ना दोस्तों, ये सिर्फ इंडिया में ही देखने को नहीं मिलती, दुनिया भर में ऐसे कई देशों में सेम प्रॉब्लम देखने को मिलती है। 2010 की यूएनएफपीए रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 158 कंट्रीज में लीगल एज लड़कियों के लिए 18 साल सेट करी गई है फॉर marriage, लेकिन इन 158 में से 146 कंट्रीज में कानून ये अलाउ करता है कि Child Marriage हो सके लड़कियों की with the consent of parents. अगर माँ बाप एग्री करते हैं तो Child Marriage अलाउड है इन देशों में। कुछ ऐसे देशों के एग्जाम्पल देखते हैं जिन्होंने कुछ प्रोग्रेसिव कदम उठाए हैं इस इशू को लेकर। अफ्रीका में एक टांजेनिया देश है, वहां पर रूल यह था कि 15 साल की एज तक शादी अलाउड थी अगर पेरेंट्स एग्री करते थे तो। लेकिन टांजेनिया के हाई कोर्ट ने 2016 में कहा कि यह अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और इन्होंने सारी शादियों को इलीगल डिक्लेयर कर दिया जो 18 साल से कम की उम्र में होती थी। नॉर्वे जैसे देश में भी ये रूल था। 2018 में ही नॉर्वे के एक कोर्ट ने यह कहा कि 18 साल से कम की एज पर ब्लैंकेट बैन है। उनकी minister of child and equality ने कहा कि सारी शादियां फ्री कंसेंट पर होनी चाहिए, इन्फॉर्म्ड कंसेंट पर होनी चाहिए और फुल कंसेंट पर होनी चाहिए। कहा कि उन्हें पता हो कि शादी करने के क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं। इंडोनेशिया देश में भी हाल ही में ऐसा ही कानून बनाया गया था। इन्होंने 21 साल की एज रख रखी है शादी करने के लिए, लेकिन 19 साल तक शादी करी जा सकती है अगर पेरेंट्स एग्री करते हैं तो। अच्छा, अब इस बिल पर वापस आए जिसमें marriage Age बढ़ाकर 21 साल तक कर दी गई है मोदी सरकार के द्वारा, तो मेरी राय में ये एक अच्छा फैसला है। ये इसलिए क्योंकि ये बुनियादी तौर पर चाइल्ड मैरिजेस के अगेंस्ट है। जब एज लिमिट यहां पर इतनी बढ़ाई जा रही है तो होपफुली लोग मोटिवेट होंगे उसी एज लिमिट पर शादी कराने को। लेकिन एट द सेम टाइम मैं कहूंगा ये बड़ा खोखला फैसला है। अगर इसके साथ साथ ये डिसीजन नहीं लिया जाता कि सारी चाइल्ड मैरिजेस इलीगल हैं तो ये फैसला ग्राउंड पर ज्यादा बदलाव नहीं लाने वाला, क्योंकि जो एग्जिस्टिंग कानून है इसको लेकर वो यही कहता है कि चाइल्ड मैरिजेस वॉइडेबल है, कंप्लीटली वॉइड नहीं। तो इस नए फैसले की ग्राउंड पर इंप्लीमेंटेशन ऑलमोस्ट ना के बराबर देखने को मिलेगी अगर इसके साथ साथ ये कदम नहीं उठाया जाता तो। ओवरऑल एक पूरी सोसाइटी के माइंडसेट में चेंज लाना बहुत ही मुश्किल काम है, बहुत ही स्लो प्रोसेस होता है ये। इनफैक्ट अपने खुद के माइंडसेट में ही चेंज लाना कितना मुश्किल होता है, आपने खुद ही देखा होगा। अपनी हैबिट्स को चेंज करना, अपनी आदतों को चेंज करना, बुरी आदतों को छोड़ना, पहले अपने माइंडसेट में चेंज लाने की कोशिश करके देखिए। तो एक सवाल तो आंसर करना रह ही गया कि दोनों की उम्र कम करके 18 साल क्यों नहीं कर दी गई, दोनों की बढ़ाकर 21 साल क्यों कर दी गई। यह आर्ग्यूमेंट उठाया जाता है कि वोट करने के लिए तो 18 साल है, नया बिजनेस खोलना है 18 साल है। लेकिन इस चीज का मेरी राय में बड़ा सिंपल जवाब है। खुद ही सोचकर देखिए, एक 18 साल का लड़का या 18 साल की लड़की करियर में कहां पर होते हैं? जस्ट ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट करी होती है उन्होंने, कॉलेज भी नहीं गए होते, करियर बनाना तो बहुत दूर की बात है, नौकरी भी नहीं होती, कोई कमाई का जरिया भी नहीं होता एक 18 साल के इंसान के पास। तो ऐसे में अगर कोई लड़की बच्चा पैदा करती है तो कहां से उस बच्चे की देखभाल के लिए पैसा आएगा, कहां से टाइम मिल पाएगा एक 18 साल की लड़की को या लड़के को बच्चे के ध्यान रखने के लिए? इससे एक न्यूबॉर्न की मेंटल हेल्थ पे भी बहुत असर पड़ेगा। अब कई लोग कहते हैं कि यहां पर एक बेसिक ह्यूमन राइट डिनाई किया जा रहा है लड़कियों को कि उन्हें शादी नहीं करने दी जा रही। तो मेरी राय में ये कोई बहुत बड़ा कोई ह्यूमन राइट नहीं है शादी करना 18 साल की एज पर। ऐसा तो है नहीं कि किसी को प्यार करने से रोका जा रहा हो या रिलेशन में होने से रोका जा रहा हो, साथ में रहने से रोका जा रहा हो किसी लड़का लड़की को, ये सब करना तो फिर भी अलाउड है। बस सरकार की तरफ से 21 साल की एज लिमिट एक अच्छा सेफ्टी के लिए टाइम गैप दे देता है कि लोग सेटल हो पाए थोड़ा अपने करियर में, लाइफ में।
और उसके बाद ही जाकर बच्चे पैदा करें। आपकी क्या राय है यहाँ पर नीचे कमेंट्स में लिखकर बताइए। और अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो डेफिनेटली मेरी एजुकेशनल वीडियोस की प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हैं और सिमिलर वीडियोस देखने के लिए सिमिलर टॉपिक्स पर। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।